एवरीवन, हम लोग आज जो क्लास ट्वेल्थ का Biology का चैप्टर पढ़ रहे थे, मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव, इसका हम लोग सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। हम लोगों ने इसका जो इंट्रोडक्टरी पार्ट था वो पढ़ लिया था और घरेलू उत्पादों में सूक्ष्म जीव क्या कार्य करते हैं, कैसे कार्य करते हैं, ये पढ़ लिया था। आज हमें पढ़ना है औद्योगिक उत्पादों में सूक्ष्म जीव, यानी जो हमारी इंडस्ट्रीज होती है, जो औद्योगिक कार्य होते हैं, उसमें सूक्ष्म जीव का क्या रोल है। सो लेट्स सी, यहाँ तक कि उद्योगों में भी सूक्ष्म जीवों का प्रयोग बहुत से उत्पादों के संश्लेषण में किया जाता है। यानी कि जो उद्योग होते हैं जो में, उसमें भी सूक्ष्म जीवों का प्रयोग बहुत सारे प्रोडक्ट के बनने में किया जा रहा है, जो कि मनुष्य के लिए काफ़ी मूल्यवान होते हैं। मादक पेय तथा प्रतिजैविक यानी एंटीबायोटिक्स, एंटीबायोटिक्स हम लोग सभी लोग जानते हैं, एंटीबायोटिक्स के बनने में भी सूक्ष्म जीव जो होते हैं इंपॉर्टेंट होते हैं। व्यावसायिक पैमाने पर सूक्ष्म जीवों को पैदा करने के लिए बड़े बर्तन की आवश्यकता होती है, जिसे फर्मेंटर या किण्वक कहते हैं। यानी कि बड़े पैमाने पर सूक्ष्म जीव बनाए जाते हैं, पैदा किए जाते हैं, तो उनको कहते हैं फर्मेंटर या किण्वक, जिसका जो डायग्राम है ये यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे बनाए बड़े बड़े बर्तन हैं। किण्वित पेय, सूक्ष्म जीव विशेषकर यीस्ट का प्रयोग प्राचीन काल से वाइन, बियर, विस्की, ब्रांडी या रम जैसे पेयों के उत्पादन में किया जा रहा है। यानी जो यीस्ट होता है उसका प्रयोग इन सब में होता है। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए वही यीस्ट सैक्रोमाइसीज सेरिबिसी, जो सामान्यतः ब्रीवर्स यीस्ट के नाम से भी प्रसिद्ध है, ब्रेड बनाने तथा माल्टीकृत धान्यों तथा फलों के रसों में एथेनॉल उत्पन्न करने में प्रयोग किया जा रहा है। क्या आपको वे उपापचयी अभिक्रियाएं याद हैं जिसके परिणाम, परिणाम स्वरूप यीस्ट तथा एथेनॉल उत्पादित होता था? यानी ये उपापचयी क्रियाएं हैं जिसमें यीस्ट तथा एथेनॉल जो होता है उसका वो प्रोडक्ट बनते हैं। विभिन्न प्रकार के अल्कोहलीय पेय की, पेय की प्राप्ति, पेय मीन्स पीने वाला पदार्थ, किण्वन तथा विभिन्न प्रकार के संसाधन आसवन तथा उसके बिना कच्चे पदार्थों पर निर्भर करते हैं। वाइन तथा बियर का उत्पादन बिना आसवन के, जबकि विस्की, ब्रांडी तथा रम किण्वित रस के आसवन द्वारा तैयार किए जाते हैं। ये देखिए किण्वन संयंत्र पूरा बना हुआ है और यहाँ पे ऊपर किण्वक दिया हुआ था, यहाँ पे पूरा इसका सिस्टम पूरा दिखाया गया है कि कैसे किस तरीके से फैक्ट्रीज में ये जो चीज़ें होती हैं, विस्की, ब्रांडी, रम, ये सब चीज़ें यीस्ट का उपयोग करके बनाई जाती हैं। फिर है प्रतिजैविक या फिर एंटीबायोटिक्स। सूक्ष्म जीवों तथा प्रतिजैविक एंटीबायोटिक्स का उत्पादन बीसवीं शताब्दी की अत्यंत ही महत्वपूर्ण खोज और मानव समाज के कल्याणों के लिए, कल्याण के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि मानी जाती है। एंटी एक ग्रीक भाषा का शब्द है, इसका अर्थ है खिलाफ तथा बायो का अर्थ है जीवन। तो एंटीबायोटिक्स यानी कि जीवन के खिलाफ रोगों को, रोग जो जीवों से उत्पन्न होते हैं उनके संदर्भ में, यानी कि उन रोगों के, उन रोग के जी, उन जीवों के खिलाफ जिनसे रोग उत्पन्न होता है, उनके हिसाब से इसका नाम जीवन के खिलाफ एंटीबायोटिक्स रखा गया है। जबकि मनुष्यों के संदर्भ में ये जीवन के खिलाफ ना होकर जीवन के प्रति माने जाते हैं। ऐसा नहीं है कि मनुष्यों के लिए हम लोग बोल रहे हैं जीवन के खिलाफ। हम लोग जो ऐसे हम लोग मानव स्वास्थ्य तथा रोग पढ़ चुके हैं, इसमें हम लोगों ने बहुत सारी ऐसी बैक्टीरिया, ऐसे वायरसेस पढ़े थे जो ह्यूमन में डिजीज़ कॉज करते हैं, तो उनके ये, उनके अगेंस्ट ही है। प्रतिजैविक एंटीबायोटिक्स एक प्रकार के रासायनिक पदार्थ हैं, यानी कि एक प्रकार के केमिकल ये हैं जिनका निर्माण कुछ सूक्ष्म जीवों द्वारा होता है। ये अन्य रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को मंद अथवा मार सकते हैं। दो तरीके से काम कर सकते हैं, या तो उनकी ग्रोथ रोक देंगे या तो उन्हें किल कर देंगे। तो ये बनते भी, ये काम भी सूक्ष्म जीवों के अगेंस्ट करते हैं और ये बनते भी सूक्ष्म जीवों से है। आप सामान्य रूप से प्रयोग में लाए जाने वाले एंटीबायोटिक पेनिसिलिन से तो परिचित ही हैं। क्या आप जानते हैं कि पेनिसिलिन सबसे पहला एंटीबायोटिक था? यानी जो पेनिसिलिन की खोज हुई थी वो सबसे पहला एंटीबायोटिक पेनिसिलिन था, जिसकी खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। देखिए यहाँ पे लिखा भी है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जब स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया पर काम कर रहे थे, स्टेफाइलोकोकस एक तरह का बैक्टीरिया है, तब उन्हें दिखाई दिया कि जिन प्लेटों पर वो कार्य कर रहे हैं उसमें एक बिना धुली प्लेट पर मोल्ड उत्पन्न हो गए हैं, जिस कारण स्टेफाइलोकोकस वृद्धि ना कर सका। उन्होंने देखा कि कुछ मोल्ड, एक, एक प्लेट थी वो धुली हुई नहीं थी, उस पर मोल्ड हो गए हैं, जिसकी वजह से स्टेफाइलोकोकस की ग्रोथ रुक गई। उन्होंने ये पाया कि ये प्रभाव मोल्ड द्वारा उत्पन्न एक रसायन पेनिसिलिन द्वारा होता है। फिर उन्होंने इसके बारे में स्टडी किया तो उन्हें ये पता चला कि अगर वो मोल्ड प्रेजेंट है तो पेनिसिलिन ग्रो नहीं किया, अब सॉरी स्टेफाइलोकोकस ग्रो नहीं किया। फिर उन्होंने ये पता लगाया कि इस मोल्ड के अंदर पेनिसिलिन था, जिसकी वजह से जो स्टेफाइलोकोकस था वो वृद्धि नहीं कर सका। तो ये समझ में आया कि पेनिसिलिन जो है स्टेफाइलोकोकस के अगेंस्ट काम करती है। चूँकि पेनिसिलिन पेनिसिलियम नोट, नोटेटम नामक मोल्ड से उत्पन्न होता है, इसीलिए इसका नाम उन्होंने पेनिसिलिन रखा। यद्यपि बाद में अर्नेस्ट चैन और हावर्ड फ्लेरो ने इसकी एक शक्तिशाली और प्रभावशाली एंटीबायोटिक के रूप में पुष्टि की। इस एंटीबायोटिक का प्रयोग दूसरे विश्व युद्ध में घायल अमेरिकन सिपाहियों के उपचार में व्यापक रूप से उपयोग किया गया। फ्लेमिंग चैन तथा फ्लेमिंग चैन तथा फ्लोरे को इस खोज के लिए 1945 में नोबेल पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया। लेकिन इसकी खोज अगर पूछा जाता है सबसे पहले किसने की, तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की। पेनिसिलिन के बाद अन्य सूक्ष्म जीवों से अन्य एंटीबायोटिकों को भी परिशुद्ध किया गया। फिर उसके बाद और सारी एंटीबायोटिक की खोज हुई। क्या आप कुछ अन्य प्रतिजैविकी एंटीबायोटिकों के नाम तथा उनके स्रोतों के बारे में बता सकते हैं? प्लेग, काली खांसी, डिप्थीरिया जिसको गला घोंटू भी बोलते हैं, लेप्रोसी यानी कुष्ठ रोग जैसे भयानक रोग जिनसे संसार में लाखों लोग मरे हैं के उपचार में एंटीबायोटिक ने हमारी क्षमता में वृद्धि के एक शक्ति के रूप में आए हैं। आज हम एंटीबायोटिक से रहित संसार की कल्पना नहीं कर सकते। ज़रा सा हमें फीवर होता है, कुछ होता है, फ़ौरन एंटीबायोटिक्स ली जाती है।
देखिए सबसे एक और इसमें डिजीज़ है जिसका नाम नहीं लिखा है, जो कि है ट्यूबरक्लोसिस, टीबी। आज से कुछ साल पहले जो टीबी थी वो इतना ज़्यादा घातक मानी जाती थी कि जिसको लोग ये मान लेते थे कि जिसको टीबी हो गया वो अब बचेगा ही नहीं। लेकिन आजकल जो है टीबी हो जाती है किसी को तो कोई बड़ी बात नहीं है, टीबी की दवा चलती है वो ठीक भी हो जाता है। सिक्स मंथ या थ्री मंथ्स कोर्स चलता है और उसके बाद उसमें एंटीबायोटिक्स ही होती हैं और उस एंटीबायोटिक्स के बाद वो ठीक भी हो जाते हैं। आइए अब हम देखते हैं रसायन, एंजाइम तथा अन्य जैव सक्रिय अणु। कुछ विशेष प्रकार के रसायनों जैसे कार्बनिक अम्ल, अल्कोहल तथा एंजाइम आदि के व्यावसायिक तथा औद्योगिक रूप में सूक्ष्म जीवों का बड़े पैमाने पर उपयोग किया जा रहा है। अम्लीय उत्पादकों के उदाहरण सिट्रिक अम्ल का एस्प्राइल एस्परजिलस नाइगर यानी एक कवक है। एसिटिक अम्ल का एसिटोबैक्टर एसिटाई एक जीवाणु है यानी वायरस। ब्यूट्रिक अम्ल का क्लॉस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम एक जीवाणु ये भी है तथा लैक्टिक अम्ल का लैक्टोबैसिलस आदि है। एथेनॉल के एक बड़े पैमाने पर उत्पादन के लिए यीस्ट, हम लोग पढ़ चुके हैं कि एथेनॉल के लिए यीस्ट का उपयोग हो रहा है। लाइपेस का उपयोग अपमार्जक सन, संरूपण तथा धुलाई में कपड़ों से तेल के धब्बे हटाने में किया जाता है। आपने अवश्य देखा होगा, आप बाजार से खरीदकर फल रस की जो बोतल लाते हैं उसका रस घर में बने रस की तुलना में अधिक साफ दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि पेक्टिनेजेस तथा प्रोटीएजिस के प्रयोग के कारण बोतल वाला रस अधिक स्वच्छ और साफ होता है। स्ट्रेप्टोकाइनोज स्ट्रेप्टोकोकस जीवाणु यानी बैक्टीरियम द्वारा उत्पन्न होता है, जो आनुवंशिक इंजीनियरिंग द्वारा रूपांतरित होता है। इसका उपयोग उन रोगियों में रक्त वाहिकाओं से थक्का क्लॉट हटाने में थक्का स्फोटन के रूप में किया जाता है। यानी क्या करते हैं, स्ट्रेप्टोकाइनेज जो है उसका उपयोग जो कहीं पे धप खून का थक्का बन जाता है अंदर, जो हृदय के रोगी होते हैं उनमें खून का थक्का बन जाता है तो वो कहीं जाके फंस जाता है, तो जो ब्लड सप्लाई होती है खून के दौरान होती है वो रुक जाती है, तो इसकी वजह से उसका उपयोग थक्का हटाने में किया जाता है। हृदयघात के अग्रग मायोकार्डियल इन्फार्क्शन से गुजरते हैं। क्या होता है कि अगर कहीं क्लॉटिंग रुक गई, कहीं क्लॉट फंस गया जाके, तो क्या होता है उसकी सप्लाई रुक जाती है, वहाँ खून नहीं पहुँच पाता। तो अगर हार्ट के साथ ऐसा होता है तो मायोकार्डियल इन्फार्क्शन होता है, वहाँ की कुछ सेल जो होती हैं, कोशिका जो होती है हृदय की, वो डेड हो जाती हैं। इसी को बोलते हैं हार्ट अटैक। अन्य जैव सक्रिय अणु साइक्लोस्पोरिन ए है, जिसका प्रयोग अंग प्रतिरोपण में प्रतिरक्षा निरोधक इम्यूनोसप्रेसिव कारक के रूप में किया जाता है। इम्यूनोसप्रेसिव मीन्स इम्यून सिस्टम को कम करने के लिए। इसका उत्पादन ट्राइकोडर्मा पाइलोस्पोरम नामक कवक से किया जाता है। इसमें सिर्फ आप लोगों को नाम नाम याद करना है, ये पूरा रटने वाला चैप्टर है। मोनास्कारस परप्यूरियस यीस्ट से उत्पन्न इस स्टैटिन का व्यापारिक स्टैटिन जो होती हैं उनका काम होता है कोलेस्ट्रॉल को कम करना। तो मोनास्कारक कार मोनास्कस परप्यूरिस यीस्ट से उत्पन्न स्टैटिन होता है जिसका उपयोग कोलेस्ट्रॉल को कम करने में किया जाता है। कोलेस्ट्रॉल के संश्लेषण के लिए उत्तरदायी एंजाइम स्पर्धा संदमन निरोधन की तरह क्रिया करते हैं। अब हमें अगला जो पढ़ना रहेगा वो आएगा वाहित माल वाहित मल उपचार में सूक्ष्म जीव। तो ये हमें पढ़ना रहेगा आगे। अब हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियो में इसको पढ़ेंगे। Thank you.